Hello friends, Ground Teach study platform में आप सभी का स्वागत है। मैं शिव सर आज आप लोग के साथ छत्तीसगढ़ पटवारी परीक्षा 2019 के क्वेश्चन पेपर पे बात करूंगा, ठीक है, जहां से आप देखेंगे 150 क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। इन क्वेश्चन में हम देखेंगे कौन से क्वेश्चन किस सेक्शन से आते हैं। इस क्वेश्चन पेपर को पूरे देखने से आपको कुछ आंसर भी मिल जाएंगे, नॉलेज भी मिलेगा, साथ ही आपको आइडियाज़ मिलेगा कि कौन से प्रश्न किस सेक्शन से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले इसमें बात करें तो यहाँ पे तीन भाग में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, भाग क, भाग ख और भाग ग। इन तीन सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनमें से 150 क्वेश्चन होते हैं। हम इन पूरे क्वेश्चन पे यहाँ पे ध्यान दें तो देखेंगे आपकी कि कंप्यूटर सेक्शन से 20 क्वेश्चन पूछे गए हैं, वहीं हिंदी क्वेश्चन सेक्शन से 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अंग्रेजी से भी 10 क्वेश्चन होगा और गणित में आप देखेंगे तो 41 से 70 है, ठीक है। तो यहाँ पे 30 क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। साथ ही आप देखेंगे मानसिक योग्यता होता है, मेंटल एबिलिटी या रीजनिंग के हिसाब से हम लोग क्वेश्चन देखें तो यहाँ पे 71 से 85 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यहाँ पे आपका 15 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। साथ ही यहाँ पे भाग ग में हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे सामान्य ज्ञान जो जीके है, जनरल नॉलेज है, ये 86 से 120 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। आपके यहाँ पे 35 क्वेश्चन हो जाएंगे। फिर समा-, समसामयिक घटनाक्रम जो है, करंट अफेयर्स है, वो एक सौ पच-, इक्कीस से 135 तक होंगे, 15 क्वेश्चन यहाँ पे होंगे और 136 से 150 तक होंगे आपके जीके हैं छत्तीसगढ़ के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल 150 क्वेश्चन हो जाते हैं। हम इन पूरे पे चर्चा करेंगे बारी बारी से। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन सबसे पहला कंप्यूटर सेक्शन से क्या पूछा गया 2019 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम यहाँ पे बात करेंगे, पहले सेक्शन में आपका आ जाता है भाग आ जाता है। यहाँ पे आप यहाँ पे क्वेश्चन देख पाएंगे। पहला क्वेश्चन है रोबोटिक का ज़्यादा इस्तेमाल किस क्षेत्र में होता है, ठीक है। तो आप देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग में रोबोटिक का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है, ठीक है। इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 की ओर बढ़ें तो आप क्वेश्चन नंबर 2 देखेंगे आपके सामने यहाँ पे आ जाता है क्वेश्चन नंबर 2 है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 है आपका, स्टोर में हर बेचने वाले उत्पाद पर छपे हुए यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड को पढ़ने के लिए उपयोग में आने वाला उपकरण क्या कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो उपयोग में आने वाला उपकरण है, आप यहाँ पे ऑप्शन देखेंगे ए बी सी डी, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो इनमें से आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, बारकोड रीडर कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया कि आपका बारकोड रीडर हो गया। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 की ओर बढ़ जाएं तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 की ओर हम लोग बढ़ते हैं। आप देख पाएंगे सामने आपका क्वेश्चन नंबर 3 है कि कंप्यूटर का कौन सा भाग प्रोसेसर को बाकी हार्डवेयर से जोड़ता है? A motherboard, A motherboard, B CPU, C punch card और डी चिप। तो आप देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, मदरबोर्ड जो होता है यही जोड़ता है, ठीक है, करेक्ट आंसर। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने यहाँ पे आ जाता है स्क्रीन पे। इससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका सपोर्ट मिलेगा तो मुझे अच्छा लगेगा, मैं भी खुश होऊंगा, आपके लिए और नए नए कंटेंट ला पाऊंगा, ठीक है, जिससे आप अपना अच्छा खासा तैयारी कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने यहाँ पे आ जाता है स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर फोर आप यहाँ पे देख पाएंगे स्क्रीन पे है कि कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करने वाले प्रोग्राम का नाम क्या है। कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करने वाले प्रोग्राम का नाम क्या है? तो आप इसका देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सॉफ्टवेयर, ठीक है, ना ही हार्डवेयर है, ना ही कीबोर्ड है और ना ही माउस। सॉफ्टवेयर जो होता है यही कंट्रोल करता है, ठीक है, नियंत्रित करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर हम लोग बढ़े तो क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे आपके सामने आ जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि इंकजेट प्रिंट प्रिंटर एक इमेज को कैसे प्रिंट करता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर हो जाएगा बी, कैरेक्टर की स्प्रे प्रिंटिंग से, कैरेक्टर की स्प्रे प्रिंटिंग से, ठीक है, तो यह इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने आता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का दूसरा नाम क्या है, ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का दूसरा नाम होता है impact printer. Option number A correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने आ जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ठीक है, कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? विंडोज़, लिनक्स, डॉस और डी है ओरेकल, ठीक है, तो इनमें से कौन सा नहीं है आपको यह बताना। तो यहाँ पे देखेंगे तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ओरेकल नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो निम्न में से कौन सा सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, ए है M S DOS, B Unix, C Xenix. तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा एट का आप देखेंगे डी, ठीक है, ए और सी दोनों हैं, एम एस डॉस और सी जेनिक्स, ये दोनों होते हैं सिंगल यूजर होते हैं, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पे हम लोग बात करें तो क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि M S office software group के साथ कौन सा स्प्रेडशीट एप्लीकेशन आता है, ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका B number M S Excel, M S Excel आता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस की बात करें तो यहाँ पे साधारणतः फूटर कहाँ पर प्रिंट होता है, साधारणतः फूटर कहाँ पे प्रिंट होता है, पहले पृष्ठ पे, अंतिम पृष्ठ पे, सभी पृष्ठों पे या सम पृष्ठों पे। तो इसका आप देखेंगे सही आंसर हो जाएगा आपका सी, सभी पृष्ठों पे प्रिंट होता है, सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। चलिए इसी के साथ क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर हम लोग बढ़े। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने यहाँ पे आ जाता है। आप क्वेश्चन नंबर इलेवन देख पाएंगे।
इंटरनेट द्वारा उपयोग किया जाने वाला संचार प्रोटोकॉल है। A W W W, B H T T P, C T C P या I P, और एफ है, डी है आपका एफ टी पी। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर। ठीक है, टी सी पी या I P जो होता है यही होता है आपका इंटरनेट का उपयोग किया जाने वाला संचार प्रोटोकॉल होता है। ठीक है, हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें, बारह की बात करें तो निम्न में से कौन सा वेबसाइट आपको स्थानीय दुकानों का विवरण देती है? स्थानीय के बारे में पूछ रहा है, ठीक है, किसी स्पेशल जगहों के बारे में बता रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका सही आंसर हो जाएगा बारह नंबर का आपका C, W W dot local shop dot com, local जगहों के लिए है। ठीक है, तो ये सही आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने आ जाता है। आप एक यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख पाएंगे कि एक तकनीकी जिसमें एक प्रोग्राम आईपी प्रसारण एड्रेसिंग ऑपरेशन का दुरुपयोग करके एक नेटवर्क का हमला करता है तो यह क्या कहलाता है? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ए, स्मर्फिंग कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है? ए, स्मर्फिंग कहलाता है। ठीक है, ये करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर हम लोग फोर्टीन की बात करें, एक कंप्यूटर वायरस जो आमतौर पर खुद ही अन्य कंप्यूटर प्रोग्राम पर हमला करता है यह क्या कहलाता है? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका फोर्टीन का बी, ट्रोजन हॉर्स कहलाता है। ठीक है, ट्रोजन हॉर्स कहलाता है, यह इसका करेक्ट आंसर है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे आप क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख पाएंगे। चलिए एक मिनट, ये पीछे हो गया, हम लोग सेट कर लेते हैं अपने जगह पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। जी हाँ, तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने आ जाता है। क्वेश्चन नंबर आप फिफ्टीन देख पाएंगे कि वीजीए का पूर्ण रूप क्या है। वीजीए, ठीक है, वीजीए का पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर हो जाएगा आपका option number C, video graphics array. Video graphics array यह फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपका निम्नलिखित में से कौन सा एक इमेज फाइल फॉर्मेट नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन होगा आपके पास, आप यहाँ पे देख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात किया रहे हम लोग, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपके सामने है। ए है I M G, B है पी एन जी, सी है टी आई एफ और डी है जे पी जी। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा नहीं है, ए नंबर I am जी नहीं है। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके सामने आया कि एक टीबी बराबर होता है, एक टीबी बराबर कितना होता है। ठीक है, तो आप यहाँ देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त सही। वन टीबी बराबर आपका ten to the power three भी होता है, ten to the power six M B होता है और ten to the power nine K B होता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका डी सही हो जाएगा, पूरे सही होंगे। ठीक है, यहाँ पे आपको तीन क्वेश्चन का आंसर एक साथ मिल गया है। हो सकता है अगले क्वेश्चन में केवल एक ऑप्शन दे दे या इनको दे दे या इनको दे दे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको तीन क्वेश्चन के आंसर एक साथ मिल जाते हैं। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर एटीन की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर एटीन आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एटीन देख पाएंगे कि डिस्क संरचना के बारे में क्या सही है, डिस्क संरचना के बारे में क्या सही है के बारे में पूछा है, ठीक है आपसे। तो आप यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर हो जाएगा option number D, cylinder track sector, cylinder track sector, ठीक है। तो ये तीनों हो जाएंगे, इस तरीके से क्रम होगा। सबसे बड़ा आपका सिलेंडर होगा, उससे छोटा ट्रैक होगा, उससे छोटा सेक्टर होगा, ठीक है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19 देख पाएंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक गूगल का प्रोडक्ट नहीं है, एंड्रॉयड, आईओएस, क्रोम, जीमेल। तो ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे तो क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर बी, बी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप एंड्रॉयड देखेंगे, क्रोम देखेंगे, जीमेल देखेंगे, ये तीनों किसके हैं, गूगल के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आईओएस क्या है, आईओएस आपका एप्पल का होता है, ठीक है, एप्पल का प्रोडक्ट होता है, तो यह नहीं है। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 20 आपके सामने आ जाता है। यूट्यूब के गुणों के बारे में क्या गलत है, यूट्यूब के गुणों के बारे में क्या गलत है, यूट्यूब क्या नहीं करता या क्या गलत है उसके बारे में आपको बताना है। पहला नंबर है वीडियो अपलोडिंग, बिल्कुल सही करता है, तो यह क्या हो जाएगा आपका गलत। यहाँ पे आंसर है, यहाँ पे आपको गलत बताना है ना, जो नहीं करता उसको। वीडियो अपलोडिंग करता है तो वह गलत हो गया। वीडियो Analysis अभी छोड़ देते हैं। वीडियो डाउनलोडिंग बिल्कुल होता है, और वीडियो सर्च भी होता है। तो क्या बच गया आपका, वीडियो का एनालाइज ही नहीं करता है यूट्यूब, तो यह हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का ए, सॉरी ऑन ट्वेंटी का बी, ठीक है, यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे कंप्यूटर का सेक्शन कंप्लीट होता है, ठीक है। इसी के साथ हम लोग हिंदी की ओर बढ़ें तो हिंदी का भाग बी यहाँ पे आपका स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, भाग बी, जहाँ हिंदी के क्वेश्चन 21 से आपको 30 तक पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 21 से क्वेश्चन नंबर 30 तक हिंदी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। चलिए हम लोग देखते हैं हिंदी सेक्शन की बात करते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपके पास आ जाता है 21, बाह्य प्रयत्न के आधार पर वर्णों के मुख्यतः कितने भेद हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आप सही आंसर देखेंगे 21 का ए हो जाएगा, कितने हैं, दो होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22 की हम लोग बात करें तो क्वेश्चन नंबर 22 आपके पास आता है शास्त्रों की बात में, ठीक है, शास्त्रों की बात में कविता का दखल समझना यह भी धर्म के विरुद्ध है, इस वाक्य में यह किस प्रकार का सर्वनाम है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 22 का सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, निश्चयवाचक सर्वनाम है, निश्चय कर रहा है कि हाँ यह होता है, ठीक है, तो यह निश्चयवाचक हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, शुद्ध है आपको ज्ञात करना है, ठीक है, नहीं है वाला नहीं, शुद्ध है। तो 23 का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका, देखेंगे डी नंबर, तीनों सही होंगे, ए भी सही होगा, बी भी सही होगा और सी भी सही होगा, तो यहाँ पे पूरे सही हो जाते हैं। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें तो 24 यहाँ पे आपके सामने आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, 24 क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से यण संधि का उदाहरण कौन सा है। यण संधि का आपको उदाहरण बताना है। तो 24 का यहाँ पे देखेंगे सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मनुधन अंतर मनवंतर, यह करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें हम लोग, क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे कि निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में से भ्रांतिमान अलंकार का उदाहरण है। भ्रांतिमान अलंकार का आपको उदाहरण बताना है। यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया है, इन तीनों ऑप्शन में से तो यहाँ पे आप देखेंगे 25 का सही आंसर हो जाएगा option number D, option number D यहाँ पे सही हो जाएगा। पायम महावर then को नाहिनी बैठी आई, फिरी फिर जानी महावरी एड़ी इनीति जान। ठीक है, तो यही है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने यहाँ पे शो हो रहा है, आप यहाँ पे चेक कर पाएंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग बात करें 26 की बात करते हैं। ठीक, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि 26 में पूछा गया है दोहा छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं। दोहा छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, यही क्वेश्चन पूछा गया है। तो 26 का सही आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, क्रमशः तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह अंतराल में होते हैं। पहले में तेरह होगा, दूसरे पद में ग्यारह, फिर तीसरे पद में तेरह, फिर चौथे पद में आपका कितने हो जाएंगे, ग्यारह होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 की बात करें तो 27 आपके सामने आ जाता है। 27 आप देख पाएंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अ उपयुक्त है। ठीक है, उपयुक्त है, सही है। यहाँ पे आप देख पाएंगे तो 27 का सही आंसर हो जाएगा आपका डी, उपयुक्त सभी। अचेत में भी सही है, अथाह में भी सही है और अबेर में भी सही है। ठीक है, उपयुक्त है, सॉरी उपसर्ग युक्त है पूछा है, ठीक है ना, उपसर्ग है सभी में जुड़ा हुआ है, तो यह सही आंसर हो जाएगा। उपसर्ग क्या होता है, जो किसी शब्द के सामने लग करके उसके क्या हो, अर्थ बदल दे। देखो पहला क्या है, चेत है, चेतना प्राप्त करना, लेकिन सामने जब अ लग गया तो अचेत हो गया। दूसरा था है, था का मतलब होता है किसी गहराई को हम नाप सकें, था सकें, लेकिन जब अथाह लग गया तो उसका जस्ट मीनिंग उपयोग बदल दिया, ठीक है, अथाह हो गया, तो यह होगा आपका उपसर्ग के रूप में। ठीक है, सही आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 28 की बात करें तो 28 आपके सामने आ जाता है। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द हिंदी भाषा के शब्द भंडार में शामिल तद्भव शब्द है। तद्भव शब्द आपको ज्ञात करना है, यहाँ पे कौन सा है वह देखना है। तो 28 का आप देखेंगे तो सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, पंख जो है वह तद्भव शब्द है यहाँ पे। ठीक है, सी नंबर करेक्ट आंसर होगा। चलिए इसी के साथ हम लोग बात करें 29, क्वेश्चन नंबर 29 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने यहाँ पे आ जाता है, आप देख पाएंगे।
कि निम्नलिखित चारों विकल्पों में प्रथम शब्द के बाद तीन अन्य शब्द हैं, इनमें से प्रथम शब्द के अनेकार्थी शब्दों का सही विकल्प कौन सा है? अनेकार्थी शब्दों का सही विकल्प, अनेक अर्थ वाले हो, सही विकल्प कौन सा है? आप तो यहाँ पे देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा 29 का बी नंबर, नाग पर्वत, पेड़, सांप। ठीक है, यह अनेकार्थिक शब्द है, यह सही आंसर हो जाएगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 30 की ओर हम लोग बढ़े हैं तो क्वेश्चन नंबर 30 आप देखेंगे यहाँ पे आता है आपके सामने। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर 30 आप देखेंगे, ठीक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कंज शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है? पर्यायवाची शब्द नहीं है के बारे में पूछा है, ठीक है। तीन इसमें से पर्यायवाची होंगे और एक जो होगा वह नहीं होगा। तो यहाँ पे देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मदिरा, कंज का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है, ठीक। तो यहाँ पे चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है 31। तो 31 क्वेश्चन नंबर पे जाएं इससे पहले आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो दोस्तों जल्द से लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और आप किसी मैटर पे जानना चाहते हैं, कोई क्वेश्चन आपको डाउट लगता है, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को कमेंट कीजिए, इस वीडियो पे कमेंट कीजिए, उसका सोल्यूशन आपको तुरंत बताया जाएगा, ठीक है। आप लाइक करेंगे, आप सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे खुशी मिलेगी, मुझे प्रेरणा मिलेगी, मुझे मोटिवेशन मिलेगा, जिससे मैं आपके लिए और नए नए कंटेंट ला पाऊंगा। साथ ही कंप्यूटर का सीरीज लेकर के आऊँगा, ठीक है। तो चलिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। देखते हैं अगला क्वेश्चन 31, ठीक है, ख सेक्शन का सेकेंड भाग है, ठीक है, सामान्य अंग्रेजी की बात करें तो 31 क्वेश्चन यहाँ पे जो आपके सामने शो हो रहा है, यहाँ से आप देखेंगे इंग्लिश सीरीज स्टार्ट होती है 31 टू 40, 31 से लेकर के आपका 40 तक इंग्लिश सेक्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 31 की बात करें जो इंग्लिश सेक्शन से है, ठीक है, जनरल इंग्लिश से। क्वेश्चन नंबर 31 है, choose the correct feminine gender of the word S T A G stage, ठीक है। तो इसका आप देखेंगे तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 31 का बी नंबर, ठीक है, hind, H I N D, hind, यह करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 32 की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 32 आपके सामने आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 32, ठीक है, fill in the blanks with the correct pronoun, ठीक है, Ram and dash were present in the class, ठीक है। तो इसका आप करेक्ट आंसर देंगे 32 का हो जाएगा C number, I, Ram and I were present in the class, ठीक है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 33 आपके सामने आ जाता है, choose the correct conjunction and fill in the blanks, ठीक है, dash you try you will not success, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर इसका हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर, अनलेस, ठीक है, unless you try you will not success, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 34 की बात करें, fill in the blank with the correct preposition, ठीक है, ही लीनेड डैश द वॉल, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 34 का C number, C number is correct answer हो जाएगा, ठीक है, अगेंस्ट यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 35 की बात करें तो 35 यहाँ पे आपके सामने आ जाता है। Select the correct passive form of the given sentence, इस सेंटेंस का आपको पैसिव फॉर्म बताना है, ठीक है। तो इसका आप करेक्ट आंसर देखेंगे 35 को हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, the ocean can not be pumped there, ठीक। तो यहाँ पे यहाँ पे कंप्लीट आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 36 की बात करें तो 36 आपके सामने यहाँ पे आ जाता है, स्क्रीन पे आप देख पाएंगे। चूज द करेक्ट नरेशन, ठीक है, यहाँ पे नरेशन आपको चूज करना है, करेक्ट नरेशन की बात हो रहा है यहाँ पे। तो 36 का आप देखेंगे तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, करेक्ट आंसर हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग 37 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 37 आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे शो हो रहा है। Which of the correct spelling for the word meaning a friendly relationship, ठीक है, करेक्ट स्पेलिंग आपको देखना है मीनिंग ऑफ फ्रेंडली का रिलेशनशिप का, ठीक है। तो 37 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, ठीक है, R A double P O R T, ठीक है, यह करेक्ट हो जाएगा स्पेलिंग। इसी के साथ हम लोग 38 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 38 की, तो क्वेश्चन नंबर 38 यहाँ पे आपके सामने शो हो रहा है। Select the correct antonyms for the word besmirch, ठीक है, तो इसका करेक्ट एंटोनिम्स आपको बताना है 38 का। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, ठीक है, H O N O U R honour, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 39 की बात करें तो 39 आपके सामने यहाँ पे शो हो रहा है, आप देख पाएंगे कि select the correct synonyms for the word, ठीक है, इसका करेक्ट साइनोनिम्स आपको बताना है। तो इसका देखेंगे करेक्ट साइनोनिम्स हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, option number D is a correct हो जाएगा, मिसरेबल, ठीक है, M I S E R A B L E, miserable, ठीक है, यह करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 14 की बात करें, 40, तो क्वेश्चन नंबर 40 है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन फॉर ये ग्रेट लवर ऑफ बुक्स, ठीक है, तो यहाँ पे वन वर्ड आपको बताना है इसका, इस सेंटेंस का वन वर्ड, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 40 का, देख पाएंगे C, B I B L I O P H I L E, ठीक है, तो यह करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर 41 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 41 आपके सामने आए, तो यहाँ पे आप देखेंगे 41 जो सेक्शन है आपका मैथ सेक्शन से आ जाता है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 41 जनरल साइंस से आ जाता है। जो यहाँ पे आप देखेंगे तो 41 से लेकर के आपको 70 तक होगा, ठीक है, 41 से लेकर के 70 तक होगा। तो चलिए इस पे हम लोग बात करते हैं, देखते हैं जनरल साइंस से। तो यहाँ पे 41 है, जब एक संख्या को 171 से भाग दिया जाता है तो शेषफल 40 देता है, यदि उस संख्या को 19 से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा, इसको आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा 41 का सी नंबर, क्या होगा, 2 होगा, ठीक है, चलिए इसी के साथ आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की बात करें कि संख्या 2013 की घात होगी 2019 की इकाई स्थान पर कौन सा अंक होगा, यह पूछा गया है। ठीक है, तो 42 का आप देखेंगे तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा 42 का डी नंबर 7। ठीक है, 7 हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 43 की बात करें। ठीक है, वीडियो बहुत लॉन्ग ना हो जाए इसीलिए थोड़ा सा शॉर्ट में वीडियो बताना पड़ेगा आपको। यहाँ पे हम लोग 43 की आंसर की बात करें तो यहाँ पे 43 का आप उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या हो गया यहाँ पे पूछा गया है, जो कुछ वैल्यू दिए हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे 43 का करेक्ट आंसर हो जाएगा, 43 का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ट्रिपल थ्री। ठीक है, इसी के साथ हम लोग 44 की बात करें, वह कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जिसके द्वारा पंद्रह, तिरपन एवं इक्कीस पचहत्तर को भाग देने पर क्रमशः तीन एवं पाँच शेष बचे। ठीक है, तो 44 का आप यहाँ पे देखेंगे तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी 310। ठीक है, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 45 की बात करें तो 45 क्वेश्चन नंबर आपके सामने यहाँ पे आ जाता है, देख पाएंगे आप 45 है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ, वैल्यू दिया हुआ प्लस करके वो उसके एजुकेटर में आपको ज्ञात करना है कि टोटल पूरे को जोड़ने पे कितने आंसर आते हैं। ठीक है, तो 45 का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number D correct answer हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग 46 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 46 आपके सामने आ जाता है, आप यहाँ पे देख पाएंगे 46 है कि यदि x star y is equal to two x plus five y है तब three star five comma five star three से कितना बड़ा है। तो आप इसका देखेंगे तो सही आंसर हो जाएगा 46 का सी नंबर, कितना बड़ा है, 6 बड़ा है। ठीक है, इसी के साथ 47 की बात करें तो 47 आपके सामने आ जाता है क्वेश्चन, यहाँ पे देख पाएंगे कि कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है कि दो संख्याओं में से पहली के दुगुने के साथ दूसरी के तीन गुने को जोड़ने पर 1200 प्राप्त होता है, जबकि पहली के पाँच गुने में से दूसरे का तीन गुना घटाने पर 900 प्राप्त होता है। तब दोनों संख्याओं का अंतर कितना है, आपको अंतर बताना है। 47 का देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर, 100 का अंतर होता है। ठीक है, यह सी नंबर हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। चलिए इसी के साथ हम लोग 48 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 48 की बात करें तो 48 क्वेश्चन नंबर आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर 48 कि पांच क्रमागत संख्याओं का योग 55 है, जबकि सात क्रमागत संख्याओं का योग 77 है। तब पहले श्रेणी की सबसे बड़ी संख्या एवं दूसरे श्रेणी की सबसे छोटी संख्या का अंतर आपको बताना है क्या होगा। तो 48 का देखेंगे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंतर क्या होगा, 5 होगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 49 की हम लोग बात करें तो क्वेश्चन नंबर 49 आपके सामने आ जाता है।
एक कार ए से बी तक 120 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाता है तथा बी से ए तक 80 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से लौटता है। संपूर्ण यात्रा के लिए उसकी औसत गति कितनी होगी? दोनों को जोड़ करके आप औसत निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे औसत हो जाएगा 49 की बात करें हम लोग तो यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा, 96 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ें तो यहाँ पे आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर 50 की बात करें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 50 आपके सामने आ जाता है कि 35 लीटर मिश्रण में से में दूध तथा पानी का अनुपात 5.2 है, इसमें कितना पानी और मिलाया जाए कि यह अनुपात पाँच अनुपात तीन हो जाए, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 50 का करेक्ट आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाता है, कितना 5 लीटर और मिलाया जाए, ठीक है, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 51 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 51 आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे क्वेश्चन 51 देख पाएंगे आपके सामने है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 51 होगा कि यदि किसी आयत की लंबाई में 20% की वृद्धि तथा चौड़ाई में 20% की कमी कर दी जाए तो नए आयत के क्षेत्रफल में होगी, नए आयत के क्षेत्रफल में क्या होगी? ऑप्शन ए, बी, सी और ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ पे देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा 51 का ऑप्शन नंबर बी, 4% की कमी हो जाएगी, ठीक है, यह ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 52 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 52 आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे आप देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर 52 है आपके सामने कि एक व्यक्ति कुछ संतरे रुपए हंड्रेड में साठ की दर से खरीद कर 120 में 70 की दर से बेचता है, उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ आप देख पाएंगे 52 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो सही छः बटा सात प्रतिशत यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहले तो आपको निकालना होगा कि पर संतरे उसका कितना रेट लग रहा है, फिर उससे कितना लाभ हुआ, इसके आधार पर आप प्रतिशत निकाल पाएंगे। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 53 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 53 आपके सामने आता है कि किसी वस्तु का क्रय मूल्य उस वस्तु के विक्रय मूल्य का 20% है, तब विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का कितना प्रतिशत होगा, आपको यह ज्ञात करना है, ठीक है। तो 53 का आप देखेंगे तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके सामने, यहाँ पे आता है ऑप्शन नंबर ए 500%, ठीक है, यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग 53 के साथ आगे बढ़े हैं, 54 की बात करें तो 54 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है स्क्रीन पे, आप यहाँ पे देख पाएंगे। नंबर 54 है, कोई धन साधारण ब्याज की दर से 10 वर्षों में दो गुना हो जाता है तो कितने वर्षों में यह चार गुना हो जाएगा? 54, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 54 का ऑप्शन नंबर बी, कितना हो जाएगा? 30 गुना हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 55 की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 55 आपके सामने आता है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि किसी निश्चित चक्रवृद्धि ब्याज की दर से रुपये 500 की धनराशि 6 वर्षों में दुगुनी हो जाती है तो 24 वर्ष बाद यह कितनी हो जाएगी? तो 55 का आप यहाँ पे देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कितनी हो जाएगी? 8000 हो जाएगी, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 56 की ओर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 56 यहाँ पे आपके सामने आता है। यहाँ पे एक चित्र दिया हुआ है, चित्र में कुछ स्टेटमेंट दिया है जिसमें से आपको त्रिभुज ए सॉरी कोण ए प्लस कोण बी का मान ज्ञात करना है। कोण ए और कोण बी दोनों के मान कितने होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे 56 का आंसर होता है आपका बी नंबर 180। कोण ए और कोण बी दोनों का मान हो जाएगा आपका 180 हो जाएगा। इसी क्रम में क्वेश्चन नंबर 57 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 57 आपके सामने स्क्रीन पे आ जाता है, यहाँ पे शो हो रहा है, आप देख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 57 हो जाएगा आपके सामने। ए बी बराबर 18.2 सेंटीमीटर तथा डी ई बराबर 13 सेंटीमीटर तथा त्रिभुज ए बी सी डी लगभग त्रिभुज डी ई एफ यदि त्रिभुज डी ई एफ की परिमाप 50 सेंटीमीटर हो तो त्रिभुज ए बी सी का परिमाप क्या होगा, आपको यह ज्ञात करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 57 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 70 सेंटीमीटर, ठीक है, 70 सेंटीमीटर। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 58 की बात करें तो एक चतुर्भुज की प्रत्येक भुजा उनतालीस सेंटीमीटर है, यदि इसके एक विकर्ण की लंबाई बहत्तर सेंटीमीटर हो तो दोनों विकर्णों की लंबाई का अंतर कितना होगा, आपको अंतर बताना है। तो आप देख पाएंगे 58 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बयालीस सेंटीमीटर, 42 सेंटीमीटर, ठीक है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 59 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 59 आपके सामने आ जाता है, आप यहाँ पे देख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 59 है, धातु के बने एक घनाभ का भार 500 किलोग्राम है, यदि इसकी सभी विमाओं को पूर्व की विमाओं का 20% कर दिया जाए तो नए घनाभ का भार कितना होगा, ठीक है। तो 59 का करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप देख पाएंगे यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, ए 4 किलोग्राम हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 60 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 60 आपके सामने आता है। यहाँ पे दो खोखले बेलनों के सतहों के क्षेत्रफलों का अनुपात सात अनुपात पाँच है तथा ऊंचाइयों का अनुपात तीन अनुपात एक है, तब इनके आयतनों का अनुपात कितना होगा, ठीक है। तो इसका आप देखेंगे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक सौ तिरालीस अनुपात दो सौ पच्चीस, ठीक है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर हम लोग इकसठ की ओर बढ़े, 61 की बात करें तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 61 आपके सामने आ जाता है, आप यहाँ पे देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर 61 है कि चार लड़-, लड़के पिस्टल से एक साथ गोली दागते हैं, इसके पश्चात वे प्रत्येक 4, 5, 6 तथा 8 सेकेंड के अंतराल पे गोली दागते हैं। प्रथम बार एक साथ गोली दागने के पश्चात 30 मिनट में वे कितनी बार एक साथ गोली दागते हैं, यह आपको बताना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि 61 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is a correct answer हो जाएगा, ठीक है, बी 15, ठीक है। अब इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 62 की बात करें तो 62 आपके सामने यहाँ पे आ जाता है, आप देख पाएंगे।
यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 62 हो जाएगा आपका, हम्म, कि दो अंकों का लघुत्तम समापवर्त्य एवं महत्तम समापवर्त्य क्रमशः पाँच हजार तिरासी तथा तेईस है। यदि एक अंक तीन सौ इक्यानवे है तो दूसरा अंक क्या है यह आपको बताना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखेंगे 62 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 299। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 63 की बात करें तो 63 का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे आप देखेंगे ऑप्शन नंबर बी 0.75, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 64 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 64 आपके सामने आ जाता है, यहाँ पर देख पाएंगे। ए के मान की गणना कीजिए जहां ए बराबर यहाँ पे कुछ वैल्यू दिया हुआ है, जैसे 25, 25 की घात माइनस तीन बटे पाँच की घात माइनस छः गुणे पाँच का स्क्वायर बटे पाँच का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे आपको ए का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो ए का मान यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो आप देखेंगे कि 64 का करेक्ट आंसर हो जाता है option number D ten to the power two, दस की घात दो हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर पैंसठ की बात करें, 65 की बात करें तो यहाँ पे 65 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है, आप यहाँ पे देख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 65 है कि 35 विद्यार्थियों की एक कक्षा में विद्यार्थियों की औसत आयु 17 वर्ष है। उस कक्षा के कक्षा शिक्षक तथा विद्यार्थियों की औसत आयु 18 वर्ष है, तो शिक्षक की आयु है, ठीक है। आपको शिक्षक की आयु यहाँ पे बतानी है कि क्या है। तो 65 का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 53 वर्ष, तिरपन वर्ष हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 66 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 66 यहाँ पे आप देखेंगे आपके सामने आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 66 है, यदि एक पानी का टंकी चार बटा सात भाग आठ घंटे में भरे तो टंकी का आधा भाग भरने में कितना समय लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 66 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छः घंटे लगेंगे, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 67 की बात करें तो 67 यहाँ पे आपके सामने आ जाता है क्वेश्चन, आप देख पाएंगे कि एक यहाँ पे न्यूमेरिकल सेक्शन दिया है, माइनस ए इंटू ब्रैकेट में minus B plus C upon minus A minus B into minus C का मान क्या है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे 67 का करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, 67 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is a correct answer हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 68 की बात करें तो 68 यहाँ पे हो जाएगा, आप देख पाएंगे इसी सेक्शन में आगे हम लोग बढ़ते हैं तो 68 क्वेश्चन आपके सामने है। दो कार एक बिंदु ए से 12 मिनट के अंतराल में 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आरंभ होती है। विपरीत दिशा के बिंदु बी से एक व्यक्ति पहली कार के साथ चलना प्रारंभ करता है। यदि वह दोनों कारों के 10 मिनट के अंतराल में मिलता है तो उस व्यक्ति की गति क्या है, व्यक्ति की गति आपको बतानी है, ठीक है। तो यहाँ पे 68 का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर, 6 किलोमीटर प्रति घंटा होगी उस व्यक्ति की चाल। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 69 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 69 में दिया है अनुपात समानुपात की बात पूछा है, तो 69 का आप यहाँ पे देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, Twenty five ratio forty nine, ठीक है, twenty five ratio forty nine यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी की बात करें तो सेवेंटी आपके सामने आ जाता है। अब चेक कर पाएंगे कि एक समतल वृत्तीय ठोस शंकु के आधार का व्यास 10 इंच है तथा इसकी ऊर्ध्वाधर ऊंचाई 12 इंच है, तो उस शंकु के सतही पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा? ठीक है, तो यहाँ पे आप इसका ऑप्शन देखेंगे। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे चार दिया हुआ है, सेवेंटी का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नब्बे पाई वर्ग इंच। ठीक है, चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन आपके सामने आ जाता है, आप यहाँ पे देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है। ठीक है, यहाँ पे सेवेंटी वन होगा क्वेश्चन, यहाँ पे पार्ट आपका सी भी आ जाता है इसी के साथ में भाग तीन, जो यहाँ पे सामान्य मानसिक योग्यता है, जनरल मेंटल एबिलिटी का कोर्स है, क्वेश्चन है। जनरली हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन की बात करें तो सेवेंटी वन यहाँ पे आपके सामने है, आप देख पाएंगे। निम्नलिखित अक्षर श्रेणी के रिक्त स्थानों के लिए अक्षर ज्ञात कीजिए, E K G M dash Q M dash. ठीक है, तो यहाँ पे दो अक्षर आपको ज्ञात करना है, तो सेवेंटी वन का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। पहले खाली स्थान में के आएगा और दूसरे में आ जाएगा आपका एस। ठीक है, तो यह करेक्ट। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू की बात करें तो सेवेंटी टू आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, आप देख पाएंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा अन्य तीन से भिन्न है। ठीक है, कोलकाता, मुंबई, इलाहाबाद और तिरुवनंतपुरम। ठीक है, इसमें कौन सा तीन से भिन्न है उसको आपको देखना है, उसको टिक करना है। ठीक है, तो सेवेंटी टू का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इलाहाबाद भिन्न है। चलिए इसी के साथ क्वेश्चन नंबर हम लोग सेवेंटी थ्री की बात करें तो सेवेंटी थ्री आपके सामने यहाँ पे शो रहा होगा, आप देख पाएंगे कि निम्न आंकिक श्रेणी में विलुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। निम्न आंकिक श्रेणी में विलुप्त संख्या कौन सा है उसी को आपको ज्ञात करना है। ठीक है, तो यहाँ पे देख पाएंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवेंटी थ्री का, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस, उन्नीस करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर की बात करें, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, आप देख पाएंगे कि निम्न में से कौन से अगले अक्षर होंगे जो नीचे दिए गए अक्षर श्रेणी में आगे होंगे। ठीक है, ये भी आपका अल्फ़ाबेट से क्वेश्चन है, रीजनिंग के अल्फ़ाबेट से रिलेटेड है यह। तो इसका देखेंगे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, M N. ठीक है, एम एन करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव की बात करें तो आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव यहाँ पे आगे आता है आपके सामने। आप यहाँ पे देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे शो हो रहा है। एक चित्र दिया हुआ है, चित्र में से विलुप्त चित्र ज्ञात करना है आपको। ठीक है, एक प्रश्न चित्र दिया है, एक उत्तर चित्र दिया है, तो प्रश्न चित्र से उत्तर चित्र में आपको देखना है कि कौन सा चित्र विलुप्त हो गया है, उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। तो सेवेंटी फाइव का आप देखेंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका डी, चौथा नंबर विलुप्त है। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स की बात करें तो सेवेंटी सिक्स यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रहा है कि यदि बैडमिंटन को कूटबद्ध किया गया है, यहाँ पे कुछ इंग्लिश अल्फ़ाबेट लिखा गया है C B F O L Q X double S से, तब फुटबॉल को कूटबद्ध किया जाएगा कौन से शब्द से किया जाएगा, ठीक है, उसको आप यहाँ पे देखना है, आपको करेक्टर देखना है। तो 76 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, G P Q V E D P P X, यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 77 की बात करें तो 77 आपके सामने यहाँ पे शो हो रहा है स्क्रीन में, आप देख पाएंगे कि यदि गोरख को कूटबद्ध किया गया है seven six nine one two eight से, तो श्याम को कूटबद्ध किया गया है one eight seven one four से, तब कृष्णा को कूटबद्ध किया जाएगा किस नंबर से कूटबद्ध किया जाएगा वह आपको बताना है। तो अब यहाँ पे देखेंगे 77 का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर two nine nine one eight five one, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 78 की बात करें तो 78 यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रहा है, आप देख पाएंगे यहाँ पे स्क्रीन पे आपके सामने क्वेश्चन है कि उत्तर चित्र से विलुप्त चित्र ज्ञात कीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपको मिलाना है कि उत्तर चित्र से कौन सा विलुप्त चित्र है। तो यहाँ पे देखेंगे आप 78 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीन विलुप्त है, तीसरा नंबर का क्या है विलुप्त है। यहाँ पे आप ये वाला देखेंगे तो ये तीसरा नंबर वाला जो चित्र है यहाँ पे नहीं है, ठीक है, तो यह करेक्ट आंसर हो गया। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 79 की बात करें तो 79 आपके सामने है कि उत्तर चित्र से विलुप्त चित्र ज्ञात करना। यहाँ पे भी आपको उत्तर चित्र में देखना है और प्रश्न में बताना है इसमें से कौन सा यहाँ पे गायब है, वही बताना है आपको, ठीक है। तो 79 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे भी, ठीक है, तीसरा नंबर ही गायब है। चलिए इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 80 की बात करें तो 80 नंबर क्वेश्चन आपके सामने आता है कि निम्न वर्ग में विलुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पे एक डब्बे बनाया हुआ है, वर्ग है, इसमें, इसमें कुछ नंबर दिया हुआ है कि विलुप्त संख्या कौन सा है वो आपको ज्ञात करना है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे कौन सा संख्या आएगा, ठीक है। तो 80 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वन, ए नंबर 81, 81 यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 81 की बात करें तो 81 क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे शो हो रहा है स्क्रीन पर, आप देख पाएंगे कि यदि जीरो को निरूपित किया जाता है ट्रिप फोर जीरो से, एक को ट्रिपल जीरो वन से, तो दो को ट्रिपल जीरो टेन से, तो तीन को डबल जीरो ग्यारह से, चार को one zero one double zero से, फाइव को जीरो वन जीरो वन से, और इसी प्रकार आगे भी, तब निम्न वर्ग में विलुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। अब ऐसी स्थिति में आपको यहाँ पे क्वेश्चन मार्क में संख्या आपको ज्ञात करना है कि क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1000, यह करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 82 की बात करें तो 82 आपके सामने यहाँ पे क्वेश्चन आता है, आप देख पाएंगे यदि प्लस का अर्थ भाग, माइनस का अर्थ गुणा, गुणा का अर्थ माइनस तथा प्लस का अर्थ प्लस है, तब छः प्लस तीन भागित पाँच माइनस चार गुणे छः बराबर क्या होगा, यह मान करके आपको बनाना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 82 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 16, 16 सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 83 की बात करें तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि क्वेश्चन नंबर 83 आपके सामने शो हो रहा है ठीक है, यहाँ पे आप देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर 83, ठीक, कि निम्न में से कौन सा प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगा। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन में आप देखिए, ऑप्शन में देख करके वहाँ पे आपको सेट करना है कि कौन सा सही होगा। ठीक है, प्रतिस्थापित करेगा, तो यह आपको करेक्ट करना है। तो 83 का आप देखेंगे option number D is a correct answer. यह डायग्राम क्या होगा, यहाँ पे फिल होगा, प्रतिस्थापित होगा। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 84 की बात करें तो 84 आपके सामने यहाँ पे शो हो रहा है, आप देख पाएंगे कि निम्नांकित पैटर्न के अगले चित्र में बिंदुओं की संख्या ज्ञात कीजिए। यदि यह संख्या जो पैटर्न है ये कंटिन्यूअस चलते रहे तो अगला यहाँ पे डायग्राम क्या आएगा, क्वेश्चन मार्क। ठीक है, वहाँ पे बिंदुओं की संख्या आपको ज्ञात करनी है। तो आप देखेंगे 84 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 15 बिंदु होंगे अगले डायग्राम में। ठीक है, चलिए जैसे यहाँ पे आप देखेंगे एक त्रिभुज है, सेकंड वाले में दो हो गए, यहाँ पे तीन हो गया, अगले वाले में चार हो जाएंगे। ठीक है, तो उसमें आपको बिंदु की संख्या काउंट करना है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 85 की बात करें तो 85 आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे आप क्वेश्चन देख पाएंगे कि निम्नांकित चित्र का उपयोग कर ज्ञात कीजिए कि यदि बी ऊपर में है तो नीचे का अक्षर आएगा, क्या होगा, यह पासा से रिलेटेड क्वेश्चन आपका, डाई से रिलेटेड। ठीक है, तो 85 का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर, बी क्या होगा, एफ आएगा उसका अपोजिट में। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 86 की ओर बढ़े तो यहाँ पे आप 86 देखेंगे, यहाँ पे रीजनिंग समाप्त हो जाता है, जनरल नॉलेज यहाँ से स्टार्ट हो जाता है जीके का सेक्शन। ठीक है, जीके का सेक्शन आपको 86 से स्टार्ट होगा, 120 तक चलेगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि क्वेश्चन क्या क्या पूछा गया है। तो यहाँ का पहला क्वेश्चन जो होता है 86 नंबर पे है कि निम्न में से कौन से सही हैं। यहाँ पे चार पांच स्टेटमेंट दिया है, एक है, दो, तीन, चार, पाँच और एक छः स्टेटमेंट दिया है, और इनमें से कौन से सही है उनको आपको यहाँ पे करेक्ट करना है। ठीक है, तो आप देखेंगे 86 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, first second और फोर्थ करेक्ट स्टेटमेंट दिया गया है ऑप्शन नंबर डी। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 87 की बात करें तो 87 आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे आता है, आप यहाँ पे देख पाएंगे कि निम्न में से कौन सा सही है। ठीक है, इसमें भी आपको सही चूज करना है। यहाँ पे भी चार स्टेटमेंट आपको दिया है, एक दो तीन एक चार स्टेटमेंट दिया है, पढ़ना है और सही करना है कि कौन सा सही है। ठीक है, अब देखेंगे कि 87 का ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे भी सही है। इसमें क्या है, चारों स्टेटमेंट सही है, एक दो तीन चार चारों सही है। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें, 88 की बात करें तो 88 क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने आ जाता है। आप देख पाएंगे कि भारत का नागरिक विधानसभा का चुनाव लड़ना चाहता है, किंतु वह विकृति वित्त का है। ठीक है, वह विकृति वित्त का है, इसकी घोषणा कौन करेगा यह आपको बताना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा 88 की बात करें क्वेश्चन नंबर, तो यहाँ पे सी होता है, सक्षम न्यायालय करेगा। ठीक है, यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर 89 की, तो 89 आपके सामने आ जाता है कि एक विधेयक विधानसभा द्वारा पारित कर दिया गया और विधान परिषद में भेजा गया, इसी बीच विधानसभा विघटित हो गई, अब क्या होगा। ठीक है, विधेयक व्यपगत हो जाएगा, ठीक है, या बी या सी या डी। तो यहाँ पे आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 89 का, विधेयक व्यपगत हो जाएगा, the bill will be lapsed हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करें हम लोग क्वेश्चन नंबर 90 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 90 आपके सामने आ जाता है कि भारत में किस कैलेंडर को मान्यता दी गई है। ठीक है, बाबूलाल चतुर्वेदी, ग्रेगोरियन कैलेंडर, भारतीय कैलेंडर, विक्रमी कैलेंडर। तो आप यहाँ पे देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा 90 का option number B, Gregorian calendar is a correct answer होगा। ठीक है, बाबूलाल ये सब तो सब अलग अलग कंपनियां हैं। ठीक है, तो ग्रेगोरियन कैलेंडर को मान्यता दी गई है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 91 की बात करें तो 91 आप यहाँ पे देख पाएंगे क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है कि संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण प्रावधानित है। ठीक है, तो 91 का आप बात करेंगे, देखेंगे कि सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 29, उनतीसवां अनुच्छेद में यह है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 92 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 92 आपके सामने यहाँ पे आ जाता है, आप देख पाएंगे। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 92 आपके सामने आता है, चेक करेंगे। 92 क्वेश्चन है कि सभा, राज्यसभा के उपसभापति को पद नियुक्त करने के विषय में क्या सही नहीं है। यहाँ पे 1 2 3 4 1 5 स्टेटमेंट दिया है, आपको पढ़ना है और सही करना है कि यहाँ पे क्रम से क्या होगा। ठीक है, तो 92 का आप यहाँ पे देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1 3 और 5, यह सही होगा। ठीक है, इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें तो आप ये अगला क्वेश्चन देखेंगे 93 नंबर, 93 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि निम्नलिखित में से किस वैदिक ग्रंथ में पुंसवन से लेकर मृतक दाह तक के सामाजिक रीति रिवाज एवं संस्कार वर्णित किए गए हैं। तो 93 का आप देख पाएंगे कि सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, गृहस्थ सूत्र। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करें हम लोग 94 की बात करें तो दक्कन के निम्नलिखित में से किस रियासत से चांद बीबी संबंधित थी। ठीक है, तो 94 का आप देखेंगे सही आंसर हो जाएगा C number, Ahmednagar, C correct answer होगा। इसी क्रम में अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 95 है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में मुगलों ने भारतीय संस्कृति को सर्वाधिक योगदान दिया है। ठीक है, तो 95 का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्थापत्य को सर्वाधिक योगदान दिया है। ठीक है, इसी के साथ में हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो 96 क्वेश्चन नंबर आपके सामने आता है। 96 क्वेश्चन है आपके सामने कि महात्मा गांधी द्वारा प्रवर्तित निम्नलिखित में से किस आंदोलन में सरदार पटेल ने अग्रणी की भूमिका निभाई थी। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसका आंसर हो जाएगा 96 की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी, बारदोली सत्याग्रह की। ठीक है, तो यह इसका आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर अगले की बात करें, 97 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 97 आपके सामने आता है इस प्रकार से कि राजधानी स्थानांतरण के अवसर पर दिल्ली में प्रवेश के समय इनमें से किस वायसराय पर बम फेंका गया था? ठीक है, तो 97 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number D correct answer हो जाएगा, लॉर्ड हार्डिंज द्वितीय के ऊपर फेंका गया था। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 98 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 98 आपके सामने आता है कि सन उन्नीस सौ उनतीस में इनमें से कितने किसने खुदाई खिदम खिदमतगार संगठन की स्थापना की थी? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 98 का आप देख पाएंगे ऑप्शन नंबर ए खान अब्दुल गफ्फार खान ने की थी। ठीक है, यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 99 आपके सामने आता है। क्वेश्चन नंबर 99 क्या है आप यहाँ पे देख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 99 की हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर 99 आपके सामने आता है कि भारत की स्वतंत्रता के पश्चात इनमें से किसने भूदान आंदोलन प्रारंभ किया था? ठीक है, भूदान आंदोलन प्रारंभ किया था। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि 99 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आचार्य विनोबा भावे ने किया था। इसी के साथ हम क्वेश्चन नंबर 100 की बात करें कि मानव भूगोल के जनक कौन हैं? ठीक है, मानव भूगोल के जनक कौन है? तो 100 का सही आंसर हो जाएगा आपका option number A Friedrich Ratzel. ठीक है, यह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें, 101 नंबर पे पहुंचे। इससे पहले क्या आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्द से पहले लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके बाद हम अगले क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 101 की बात करें तो बॉम्बे हाई निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? ठीक है, तो आप यहाँ पे बॉम्बे हाई का आंसर देखेंगे तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 102 की ओर बढ़े, 102 की बात करें तो 102 क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे आ जाता है। आप यहाँ पे देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर 102 आपके सामने है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 102 क्या है यहाँ पे आप देख पाएंगे। थोड़े से इसको हम लोग जूम कर लेते हैं, देख लेते हैं, जूम आउट कर लेते हैं। यहाँ पे आप क्वेश्चन आ जाएगा आपके सामने, आप देखेंगे हम्म कि बगानी फसल है। 102 क्वेश्चन नंबर आपके सामने है, बगानी फसल कौन सा है? बगानी फसल, तो आप इसका देख पाएंगे कि सही आंसर हो जाएगा आपका डी, ऑप्शन नंबर डी, चाय बगानी फसल है। साथ ही 103 में पूछा गया भिलाई इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से स्थापित हुआ है? तो 103 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सोवियत रूस की मदद से हुआ है, सहयोग से हुआ है। ठीक है, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर हम लोग 104 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 104 आपके सामने आ जाता है कि सीकासेर बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? ठीक है, 104 का आप देखेंगे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पैरी नदी पर हुआ है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 105 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 105 आपके सामने यहाँ पे आ जाता है कि पिग्मी का निवास क्षेत्र कहाँ है? पिग्मी का निवास क्षेत्र कहाँ है? ठीक है, तो 105 का सही आंसर हो जाएगा सी नंबर जायर में है। यही साथ में बात करें हम लोग 106 की, तो विश्व में जनसंख्या का घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है? ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका सही आंसर हो जाएगा 106 की बात करें ऑप्शन नंबर ये 33 है। ठीक है, 33 किलोमीटर है। इसी के साथ हम लोग बात करें अगले क्वेश्चन की 107 की बात करें तो 107 आपके सामने आ जाता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र में किसे शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे 107 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खनन एवं उत्खनन को शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करें तो 108 क्वेश्चन नंबर आपके सामने आ जाता है। अब 108 क्वेश्चन की बात करें तो देखेंगे कि वर्ष 2001 से वर्ष 2011 की अवधि में छत्तीसगढ़ की जनसंख्या की 10 की वृद्धि दर क्या है। ठीक है, 10 की वृद्धि दर क्या है, तो आप यहाँ पे देख पाएंगे 108 नंबर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बाईस दशमलव छः एक प्रतिशत होगा। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 109 की बात करें कि निम्न में से किसे राष्ट्रीय आय कही जाती है, तो 109 का सही आंसर हो जाएगा, आप यहाँ पे देख पाएंगे ऑप्शन नंबर सी, शुद्ध राष्ट्रीय आय को कहा जाता है। ठीक है, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर हम लोग 10 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने कि भारतीय नियोजन में किस अवधि को योजना अवकाश कहा जाता है। ठीक है, तो 110 का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा 110 का ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ छियासठ उनहत्तर की अवधि को कहा जाता है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर हम लोग 11 की बात करें तो 111 क्वेश्चन नंबर आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि हरित क्रांति के किस भारतीय प्रधानमंत्री का नाम जोड़ा जाता है, हरित क्रांति से किस भारतीय प्रधानमंत्री का नाम जोड़ा जाता है, तो 111 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्वर्गीय लाल बहादुर शास्त्री का नाम जोड़ा जाता है हरित क्रांति से। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 112 की बात करें तो कृषि भारत की आत्मा, यह कथन किसने दिया था? यह कथन किसने दिया था कि कृषि भारत की आत्मा है? तो यह कथन दिया था हमारे महात्मा गांधी ने दिया था। ठीक है, option number D correct answer हो जाएगा। अब यहीं पे क्वेश्चन नंबर 113 की हम लोग बात करें तो क्वेश्चन नंबर 113 है कि भारत में विदेशी विनिमय प्रबंधन अधिनियम फेमा जिसे बोलते हैं कब लागू किया गया। ठीक है, तो आप इसका देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा 113 का ऑप्शन नंबर डी, सन 2000 में किया गया था। ठीक है, यह करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 114 की बात करें, 114 114 की बात करें तो यह 114 आपके यहाँ पे सामने आ जाता है कि एक आदर्श एमीटर एवं एक आदर्श वोल्ट मीटर के प्रतिरोध हैं क्रमशः क्या है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखेंगे इसका क्रमशः आंसर हो जाएगा 114 की बात करें तो डी शून्य एवं अनंत होते हैं। ठीक है, इसी के साथ हम लोग 115 की बात करें, एक माध्यम का अपवर्तनांक म्यू किस पर निर्भर करता है। ठीक है, तो किस पे निर्भर करता है इसके बारे में आपको बता रहे हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उपयुक्त सभी, माध्यम के तापक्रम पे, आपतित किरण का तरंगदैर्ध्य पे और माध्यम की प्रकृति एवं भौतिक अवस्था, इन सभी पे निर्भर करता है। ठीक है, तो इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 116 की बात करें, 116 की बात करें तो 116 आपके सामने आ जाते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि निम्न धातुओं को जल से क्रियाशीलता के आधार पर बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करना है। यहाँ पे धातु दिए हुए कौन कौन से, जस्ता है, लोहा है, मैग्नीशियम है और सोडियम है, ठीक है। इनको पानी के साथ जो क्रियाशीलता है उसके आधार पर इनको क्रम में आपको व्यवस्थित करना है। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि 116 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सबसे पहले लोहा होगा, फिर जस्ता होगा, फिर मैग्नीशियम होगा, उसके बाद सोडियम होगा, ठीक है। ठीक है, यह हो गया कि इसमें लास्ट की बात हो गया। तो सबसे पहला कौन हुआ, तो सोडियम सबसे ज़्यादा क्रिया करेगा, उसके बाद मैग्नीशियम क्रिया करेगा, ठीक है, उसके बाद जस्ता करेगा, उसके बाद लोहा करेगा सबसे लास्ट में, ठीक है। तो ये हो गया आपका इसका क्रम। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 117 की, तो 117 आपके सामने यहाँ पे आ जाए। उससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब किया तो जल्द से लाइक कर दीजिए, बंटा दबा दीजिए, एकदम घंटा बजा दीजिए, ठीक है, आवाज़ आनी चाहिए दूर तक। चलिए इसी के साथ हम लोग देखते हैं अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे एक सौ सत्रह सामने आ जाता है। आप क्वेश्चन देख पाएंगे कि दो सूची दिया हुआ है, सूची एक और सूची दो, दोनों का आपको मिलान करना है, ठीक है, कोड के आधार पे, और यहाँ पे नीचे आपको सही आंसर को टिक करना है। तो आप देखेंगे 117 का सही आंसर हो जाएगा, यहाँ पे 117 का आपका जो सही आंसर है वो आ जाएगा सी नंबर 5 1 3 2 4, ठीक है, यह सही आंसर हो जाएगा। इसी के साथ में हम लोग क्वेश्चन नंबर 118 की बात करें तो 118 आपके सामने आता है कि कौन से लवणों के विलयनों का युग्म अम्लीय प्रकृति का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बात करें 118 की, तो 118 की सही आंसर हो जाती है B number, copper sulphate into ammonium sulphate की जो अम्लीय विलयन होगा इसका अम्लीय प्रकृति होता है, ठीक है। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें 119 की बात करें तो 119 आपके सामने आता है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, ठीक है। तो इसका आप देखेंगे सही आंसर होता है liver, A number is a correct answer हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तो कोई ऑप्शन की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए, आपको डायरेक्ट मार सकते हैं हम। अगले क्वेश्चन की बात करें हम लोग 120 की बात करें तो सर्वाधिक हरा शैवाल या एल्गी जिसको बोलते हैं, ठीक है, कहाँ एल्गी रहता है, कहाँ रहता है आपको बताना है, ताजे जल में, गहरे समुद्र में, चट्टानी तट पे या गर्म जल के झरने में होती है, कहाँ होती है, ठीक है। तो इसका आप देखेंगे तो सही आंसर हो जाता है 120 का ए नंबर, ताजे जल में होते सर्वाधिक हरे, जितना फ्रेश वाटर होता उतने ही अच्छे हरे शैवाल वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। इसी के साथ हम लोग अगले देखें सेशन में 121 क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपका करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, समसामयिक घटना करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे है 121 कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह के किस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे 121 का सेकंड करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रॉस द्वीप का नाम रखा गया है। इसी के साथ हम 122 की बात करें, वंदे मातरम एक्सप्रेस दिल्ली को किस शहर से जोड़ती है, तो वंदे मातरम एक्सप्रेस जो है वो दिल्ली को वाराणसी शहर से जोड़ती है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ हम लोग बात करें 123 क्वेश्चन की बात करें कि हॉकी विश्व कप 2018 का आयोजन कहाँ किया गया था, 2018 का आयोजन जो हॉकी विश्व कप है वो कहाँ किया गया था, तो 123 का आप देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर में किया गया था, ठीक है। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें वन फोर वन ट्वेंटी फोर की बात करें तो 124 आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे देख पाएंगे विश्व आर्थिक मंच की हार्दिक वार्षिक बैठक कहाँ हुई थी? विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक कहाँ हुई थी? तो आप देखेंगे 124 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्विट्जरलैंड में हुई थी। ठीक है, इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन 25 की बात करें, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2019 के विजेता नोवाक जोकोविच किस देश के खिलाड़ी हैं? ठीक है, जापान के हैं, चीन के हैं, फ्रांस के हैं या सर्बिया के हैं? तो आप देखेंगे 125 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सर्बिया के हैं। कौन? नोवाक जोकोविच। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें, 126 की बात करें तो 126 क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे शो हो रहा है कि ब्राजील के किस शहर को यूनेस्को ने 2020 के लिए वास्तुकला की वैश्विक राजधानी घोषित किया है। अब देखेंगे 126 का सही आंसर हो जाएगा option number C, Rio de Janeiro को किया गया है, रियो डी जेनेरो को किया गया है। इसी के साथ हम लोग 127 क्वेश्चन की बात करें तो इस राज्य के विधानसभा भवन का नाम किसके नाम पर रखा गया है? ठीक है, इस राज्य के विधानसभा मतलब छत्तीसगढ़ की बात किया जाए तो किसके नाम पे रखा गया है? आप देखेंगे 127 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मिनी माता के नाम पे रखा गया है। ठीक है, इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें, 128 की बात करें तो 128 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि इस राज्य की विधानसभा में प्रतिपक्ष का नेता कौन है। ठीक है, उस समय की बात की यहाँ पे पूछा गया है 2019 जब एग्जाम हुआ करंट अफेयर्स की बात है ना, तो उस टाइम पे पूछा गया है कि कौन है। ठीक है, तो 128 का सही आंसर हो जाएगा, आप देखेंगे ए, धर्मपाल कौशिक। तो अभी भी तो वही है, अभी चेंज थोड़ी हुआ है, अगला वोटिंग नहीं हुआ है तो वही हो जाएंगे। ठीक है, इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें, 129 की बात करें। ठीक है, 129 की बात करें तो यहाँ पे 129 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है कि गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान इस राज्य के निम्न में से किसके जिले में स्थित है, किसके जिले में स्थित है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि किस जिले में स्थित है। 129 की करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा बी नंबर, कोरिया जिले में स्थित है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें, 130 की बात करें तो 130 क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रहा है कि कैसीरो, अ, केसी रे, अ, सॉरी, केसीटेराइट अयस्क इस राज्य में कहाँ पाया जाता है, छत्तीसगढ़ राज्य में कहाँ पाया जाता है केसीटेराइट अयस्क। ठीक है, अब देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा दंतेवाड़ा में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? दंतेवाड़ा में पाया जाता है। इसी के साथ हम लोग 131 क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे निम्न में से किस जलप्रपात को भारत का नियाग्रा कहा जाता है। ठीक है, तीरथगढ़ को, अमृतधारा को, चित्रकूट को या मांडवा को कहा जाता है। ठीक है, आप देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा चित्रकूट जलप्रपात को भारत का नियाग्रा कहा जाता है। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर 132 की ओर बात करें। आप यहाँ पे देखेंगे 132 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है। 132 क्वेश्चन है कि 2018 की अर्जुन पुरस्कार विजेता मानिका बन्ना का संबंध किस खेल से है?
मानिका बन्ना का संबंध किस खेल से 2018 में जो अर्जुन पुरस्कार प्राप्त की थी? तो यहाँ पे आप देखेंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, table tennis से संबंधित है। ठीक है, टेबल टेनिस से संबंधित है। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 133 की बात कर रहे हैं कि 2018 के ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त लेखक अमिताभ घोष किस भाषा के लेखक हैं? किस भाषा के लेखक हैं यहाँ पे पूछा गया, बाकी सब चीज़ तो बता दिया है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, आप देखेंगे 133 की बात करें तो यहाँ पे बी नंबर अंग्रेजी भाषा के लेखक हैं। इसी के साथ हम लोग बात करें अगले क्वेश्चन के 134 की बात करें तो 134 क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे आ जाता है। आप देखेंगे कि आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2019 जो हुआ था का आयोजन निम्न में से किस देश में किया जाएगा? ठीक है, सॉरी किया जाएगा, हुआ था नहीं, किया जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे आपकी 134 का करेक्ट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड, इंग्लैंड एवं Wales, option number D England एवं वेल्स में किया जाएगा करेक्ट आंसर। 135 की बात करें 2018 का बुकर पुरस्कार निम्न में से किसे प्राप्त हुआ है? ठीक है, बुकर पुरस्कार निम्न में से किसे प्राप्त हुआ है? तो आप देखेंगे 135 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C Anna बर, एना बर्न्स को प्राप्त हुआ है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें 136 की बात करें तो जैसे हम 136 की ओर बढ़ते हैं तो इससे पहले आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। साथ ही यहाँ पर हम लोग लास्ट सेक्शन पे हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे कि राज्य, राज्य के सामान्य जानकारी है। यहाँ पे स्पेशल छत्तीसगढ़ के बारे में सामान्य जानकारी से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, केवल छत्तीसगढ़ की। तो चलिए हम लोग इसमें बात करें पहले क्वेश्चन जो 136 नंबर पे, यहाँ पे टोटल पे आप देखेंगे तो 15 क्वेश्चन ही बाकी रह गए हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आपका आता है कि निम्नलिखित में से किस राजवंश ने इस राज्य में सबसे लंबे समय तक शासन किया था? ठीक है, कौन है वह राजवंश? तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि 136 का जो आंसर हो जाएगा वह होगा बी नंबर, कलचुरी राजवंश ने सबसे लंबे समय तक शासन किया था। साथ ही हम लोग 137 की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा कार्य इस राज्य के प्रथम मराठा शासक बिंबाजी भोसले से संबंधित नहीं है? ठीक है, बिंबाजी भोसले से संबंधित नहीं है पूछा गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 137 के करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर, सूबेदारी व्यवस्था का सूत्रपात, यह बिंबाजी भोसले से संबंधित नहीं है। इसी के साथ में हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें 138 की बात करें तो 138 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है कि निम्नलिखित में से किस महीने में इस राज्य की समस्त करद रियासतें भारतीय संघ में सम्मिलित की गईं, किस समय की गई थी? ठीक है, तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जनवरी 1948 में सम्मिलित की गई थी। इसी के साथ हम लोग 139 क्वेश्चन की बात करें तो 139 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है कि इस राज्य के उत्तरी भाग में निम्नलिखित में से कौन सा पार्ट सबसे ऊंचा है? उत्तरी भाग में किसके? छत्तीसगढ़ राज्य के आप लोग देखेंगे। ठीक है, मैन पाट, सामरी पाट, जारंग पाट या जसपुर पाट। तो अब देखेंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। मैन पाट तो हर कोई जानता है, लेकिन ये सबसे ऊंची नहीं, उससे ज़्यादा ऊंची है जसपुर सामरी पाट जो होता है वह सामरी पाट सबसे अधिक ऊंचा हो जाता है, option number B correct answer. इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर 140 की बात करें तो 140 का आप देखेंगे करेक्ट आंसर की बात करें तो 140 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सारंगढ़। ठीक है, सारंगढ़ सही आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 141 की बात करें क्वेश्चन, तो इस राज्य के 2019-20 के बजट में कृषि क्षेत्र के लिए निम्नलिखित में से कितनी धनराशि का आवंटन किया गया है? ठीक है, कितने धनराशि का आवंटन किया गया है, तो आप यहाँ पे देखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा इक्कीस इक्कीस पाँच सौ संतानवे करोड़, मतलब इक्कीस हज़ार पाँच सौ संतानवे करोड़ यहाँ पे घोषित किया गया था, आवंटन किया गया था। इसी के साथ हम लोग 142 की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी इस राज्य में कोरबा स्थित भारत एल्युमिनियम कंपनी की इक्यावन प्रतिशत की भागीदारी रखती है? ठीक है, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि सही आंसर हो जाएगा star light company, option number C, star light company जो है वह 51% की भागीदारी रखती है। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करें 143 की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे आप थोड़ा सा क्वेश्चन रिपीट हो रही है। 143 की बात करते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देखेंगे 143 यहाँ पे आ जाता है। हम्म, ये 143 क्वेश्चन है। स्वास्थ्य चिकित्सा की केंद्र सरकार की निम्नलिखित में से कौन सी योजना इस राज्य में लागू की गई? ठीक है, यहाँ पे तो 143 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आयुष्मान भारत योजना। केंद्र सरकार इसी को लागू किया गया है। ठीक है, आयुष्मान भारत योजना। इसी के साथ हम लोग 144 की बात करते हैं, इस राज्य में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में राजीव गांधी मिशन कार्यरत नहीं है, किस क्षेत्र में नहीं है बताना है आपको। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि स्वास्थ्य की सेवाओं के क्षेत्र में कार्यरत नहीं है। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े हैं 145 की, तो 145 आपके सामने क्वेश्चन आ जाता है। आप देखेंगे कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में इस राज्य द्वारा प्रतिवर्ष पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान दिया जाता है। प्रतिवर्ष की बात किया जा रहा है तो यहाँ पे प्रतिवर्ष हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ये, सांप्रदायिक सद्भाव के क्षेत्र में दिया जाता है। 146 क्वेश्चन की बात करें तो 146 क्वेश्चन आप यहाँ पे देख पाएंगे कि इस राज्य के परंपरागत घुमंतु जाति के साथ निम्नलिखित में से किस लोकगीत का संबंध है। घुमंतु जाति के साथ कौन से लोकगीत का संबंध है यह आपको बताना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा देवार गीत की, ऑप्शन नंबर बी देवार गीत संबंधित है। इसी के साथ हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। 147 क्वेश्चन की बात करें तो 147 क्वेश्चन आप देखेंगे आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रहा है कि इस राज्य के निम्नलिखित में से किस जनजाति से परब लोक नृत्य संबंधित है, कौन सा परब। ठीक है, तो आप देखेंगे 147 की सही आंसर हो जाएगी बी, धुरवा जाति से संबंधित है भैया। ठीक है, धुरवा जाति से। यही हम लोग क्वेश्चन 148 की बात करें, इस राज्य के निम्नलिखित में से किस लोकगीत में सारंगी या जिसको इक तारा बोला जाता है संगीत वाद्य के रूप में, यंत्र के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसको आपको बताना है। तो आप देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भरथरी, भरथरी में यह किया जाता है। इसी के साथ हम लोग आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 149 की ओर बढ़े तो आप देखेंगे 149 क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है। 149 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस में निम्नलिखित में से किस रूप में इस राज्य के पंडित बुद्धादित्य मुखर्जी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाने जाते हैं? किस रूप में जाने जाते हैं यह आपको बताना है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि सितार वादक के रूप में जाने जाते हैं, यह सही आंसर हो जाएगा। यही साथ में हम लोग 150 और लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो लास्ट क्वेश्चन का आंसर हम करें इससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस क्वेश्चन का सीरीज मिल सके, आकलन कर सके और नए सीरीज में और भी क्वेश्चन लेकर के आऊँगा जिससे आपको बहुत ही फायदा होगा, इंपॉर्टेंस मिलेगा। ठीक है, तो चलिए 150 की बात करें, इस राज्य का प्रथम महिला सांसद सदस्य इनमें से कौन थी? ठीक है, तो आप यहाँ पे देखेंगे इसका सही आंसर हो जाएगा मिनी माता थी। ठीक है, इसीलिए इनके नाम पे यहाँ पे का जो सांसद भवन है छत्तीसगढ़ का वो भी इनके नाम पे बनाया गया है, मिनी माता। ठीक है, option number D correct answer हो जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, वंदे मातरम।